Hello students, welcome you to all. आज यहाँ पर हम एक नया चैप्टर डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि है इवेल्युएशन। इवेल्युएशन को हिंदी में बोला जाता है मूल्यांकन। इसी के अंदर आपका मेजरमेंट आ जाता है, ठीक है। तीन चीज़ें यहाँ पर आती है इवेल्युएशन के अंदर। एक चीज़ आती है हमारा मेजरमेंट, दूसरी चीज़ आती है असेसमेंट और तीसरी चीज़ हमारी आती है मूल्यांकन। तो ये चीज़ें किस तरीके से वर्क करती है और किस तरीके के क्वेश्चन आपके इस टॉपिक से पूछे जाते हैं, वो सारी चीज़ें आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। मेनली हमें समझना है कि एक टीचर बच्चों का किस तरीके से इवैल्यूएशन यानी कि मूल्यांकन करता है। और सेम आपका जो टॉपिक है वो सीडीपी के अंदर भी आता है, मूल्यांकन क्या होता है, ठीक है, उसके संबंधित नियम, रचनात्मक और योगात्मक मूल्यांकन और आकलन के तरीके, स्टेप्स वगैरह सब यहाँ पर पूछी जाती है। तो आज के सेशन में हम यही चैप्टर को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बेसिक जान लेते हैं कि इवैल्यूएशन होता क्या है। तो देखो, कुछ पॉइंट्स में यहाँ पर हम इस चीज़ को समझने का ट्राई करेंगे। जैसे कि हम कोई शब्द पहली बार पढ़ रहे होते हैं तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, बेसिक अपनी लैंग्वेज में उसको समझने का ट्राई करते हैं कि इवैल्यूएशन का मीनिंग होता क्या है। तो नॉर्मली आप समझो कि आप किसी को भी क्या कर रहे हो, किसी भी बच्चे का क्या कर रहे हो, मूल्यांकन कर रहे हो। मूल्यांकन का मीनिंग करना कि उसको एक तरीके से जज करना, मतलब उसका आकलन करना। आप उसको समझना चाहते हो उस बच्चे का कि उसका पढ़ने का तरीका क्या है, वो किस क्षेत्र में कमज़ोर है, मतलब किस एरिया में वो वीक है। इस तरीके से यदि आप किसी भी बच्चे की पूरी जानकारी चाहते हो तो वो किसके माध्यम से आप निकाल सकते हो, इवेल्युएशन के माध्यम से, यानी कि मूल्यांकन के माध्यम से आप निकाल सकते हैं। तो कुछ डेफिनेशन यहाँ पर पॉइंट में हम समझने का ट्राई करते हैं। Evaluation is an important part of the teaching, we can't separate evaluating and testing. यहाँ पर क्या चीज़ बताई गई है कि जो इवेल्युएशन होता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है टीचिंग का, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट या बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट होता है टीचिंग का, पढ़ाने का। और अपन कभी भी इवेल्युएशन और टेस्टिंग जो रहती है, बच्चों का मूल्यांकन करना और बच्चों का टेस्ट लेना, ठीक है, इन दोनों चीज़ों को सेपरेट नहीं कर सकते। ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से हमेशा जुड़ी हुई रहती है, क्योंकि मूल्यांकन एक तरीके का टेस्ट ही होता है, चाहे आप वो ओरली ले रहे हो चाहे रिटर्न फॉर्म में ले रहे हो। ओरली मतलब कि आप चाहो तो मौखिक रूप में भी ले सकते हो, और चाहे रिटर्न टेस्ट लेना हो जैसे कि एग्जाम ली जाती है तो वो भी मूल्यांकन के अंदर ही आता है। तो पहला पॉइंट क्या बता रहा है, evaluation is an most important part of the teaching, we can't separate, मतलब कि हम अलग नहीं कर सकते इवेल्युएशन को टीचिंग से, इन दोनों चीज़ों को हम यहाँ पर अलग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड पार्ट क्या बता रहा है, सेकंड चीज़ हमें ये बता रही है, evaluation also helps the student to determine which area of learning require more attention. यहाँ पर बच्चों को किस चीज़ का पता चलता है, बच्चों को कहाँ पर हेल्प मिलती है ये डिटरमाइन करने में, ये जांचने में कि वो किस क्षेत्र में, लर्निंग के किस क्षेत्र में कमज़ोर है और कहाँ पर उन्हें अटेंशन यानी कि ध्यान देने की आवश्यकता है।
तो इवेल्युएशन जो है बच्चों को ये जांचने में, ये परखने में मदद करता है कि वो किस क्षेत्र में कमज़ोर पड़ रहे हैं, उनका कौन सा चैप्टर या फिर उनका कौन सा सब्जेक्ट जो है वो वीक है। तो पहला पॉइंट तो यही बता रहा है कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और साथ ही हम इन दोनों चीज़ों को अलग नहीं कर सकते हैं। सेकेंड पॉइंट ये बता रहा है कि किस क्षेत्र में बच्चा कमज़ोर है, ये यहाँ पर बच्चा खुद को एनालिसिस, खुद को जज कर सकता है। सेकेंड थर्ड थिंग हमें ये यहाँ पर बता रही है, a planned programme A planned program of evaluation is essential for the measurement of the result of teaching or instruction in English. क्या चीज़ यहाँ पर शो कर रही है? A planned program of evaluation, मतलब कि एक प्रॉपर तरीके से हमको इवेल्युएशन को बच्चों पर अप्लाई करना होगा, तो किस तरीके से स्टेप्स होती है उनको अभी हम डिस्कस भी करेंगे। तो अ प्लान्ड प्रोग्राम मतलब एक बहुत अच्छे तरीके से और प्रॉपर तरीके से जब हम इवेल्युएशन करते हैं वो क्या होता है, is essential for the measurement of the result, measurement of the result of teaching और इंस्ट्रक्शन इन इंग्लिश। बहुत अच्छे तरीके से जब एक प्रोग्राम, एक प्रॉपर वे में जब हम इवेल्युएशन को बच्चों के ऊपर अप्लाई करते हैं तो वो काफ़ी सही होता है और साथ ही हम बच्चों का क्या कर सकते हैं, उनको इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं इंग्लिश के अंदर और एक बहुत ही अच्छा रिजल्ट निकल कर आता है पढ़ाने का। जैसे कोई भी टीचर है वो एक प्रॉपर तरीके से प्रॉपर वे में स्टडी करवा रहा है तो उससे क्या होगा कि बच्चों का रिस्पॉन्स भी अच्छा निकल कर आएगा और टीचर को जो फीडबैक मिलेगा वो भी काफ़ी सही फीडबैक मिलेगा। तो a plan programme of evaluation is essential, काफ़ी इसेंशियल होता है किसके लिए, for the measurement of the result of teaching, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है और साथ ही इंस्ट्रक्शन इन द इंग्लिश. ठीक है, तो ये तीन बेसिक पॉइंट हो गए। अब मेन चीज़ यहाँ पर आती है कि आपको क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करनी चाहिए इवेल्युएशन के लिए। ठीक है, इवेल्युएशन मूल्यांकन करते समय आप किन स्टेप्स को, किन तरीकों को अपनाएंगे। तो सबसे पहले इवेल्युएशन करने के लिए एक प्रॉपर तरीका होता है कि आप सबसे पहले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करें। ठीक है, सबसे पहले क्या करना होता है, सिलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट जो भी हमारा लक्ष्य है कि आप इवेल्युएशन क्यों करना चाहते हो, लक्ष्य सिलेक्ट करो। सेकंड है analysis of objective in terms of behaviour changes. तो सेकंड क्या करना पड़ता है, हमें एनालिसिस करना होता है। सबसे पहले हमने क्या किया, सिलेक्शन किया, जो भी हमारा लक्ष्य था उसका सिलेक्शन किया। उसके बाद हम क्या करते हैं, एनालिसिस करते हैं। फिर हम क्या करते हैं, सिलेक्शन ऑफ इवेल्युएशन टेक्निक। अब जो इवेल्युएशन जो टेक्निक होती है कि किस पद्धति या किस मेथड के थ्रू आप इवेल्युएशन करोगे, तो वो आपको टेक्निक यहाँ पर सोच, सोचनी होगी, समझनी होगी कि कौन से टेक्निक का आप यहाँ पर प्रयोग करोगे। ठीक है, उसके बाद हमें क्या करना होगा, उसके बाद हमें चेक करना होगा use of technique and making result. ठीक है, यूज़ ऑफ टेक्निक, कौन सी टेक्निक का आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हो। इससे पहले आपने क्या किया था, सिलेक्शन किया था। अब यूज़ करके आप क्या बनाओगे, रिजल्ट बनाओगे और फाइनल आप क्या करोगे, उसको जनरलाइज्ड कर दोगे। जनरलाइज करना मतलब कि खुद का एक फीडबैक लेना, कि जैसे हम बच्चों का करेंगे तो बच्चे क्या करेंगे, अपना फीडबैक देंगे और टीचर खुद को सेल्फ एनालिसिस करेगा कि उसने जो भी टेक्निक यहाँ पर यूज़ करी थी वो सही थी या गलत, मतलब कि कोई मिस्टेक तो नहीं कर दी उसने सिलेक्शन करने में, गोल सिलेक्ट करने में, उसका एनालिसिस करने में, फिर रिजल्ट निकालने में, इस तरीके से उससे कोई भी मिस्टेक तो नहीं होगी, तो टीचर खुद को सेल्फ जज कर लेगा और साथ ही स्टूडेंट का फीडबैक भी यहाँ पर टीचर को मिल सकता है। तो अब आप इस स्टेप को, क्योंकि हमें स्टेप बाय स्टेप याद रखनी है, तो सबसे पहले स्टेप को याद रखने का एक छोटा सा फॉर्मूला आप देखो यहाँ पर बन चुका है। क्या बना है, एस ए एस यू जी, ठीक है, सासू जी करके आप इस फॉर्मूला को जैसे भी आपको सही लगता है आप याद रख सकते हैं। मेन चीज़ है कि आपको ये स्टेप लाइन से याद होनी चाहिए। क्या स्टेप बताई गई है, सबसे पहले सिलेक्शन करना है हमें, ठीक है, हम सिलेक्शन कर चुके हैं। उसके बाद हमें एनालिसिस करना है कि जो आपने सिलेक्शन की जो आपने लक्ष्य सेट किया है, ठीक है, क्या वो सही है, उसका सबसे पहले आप ऑब्जेक्टिव जो भी सिलेक्ट कर रहे हो उसका आप क्या करोगे, एनालिसिस करोगे। फिर आप क्या करोगे, सिलेक्शन करोगे। अब किसका सिलेक्शन करना है, पहले तो आपने ऑब्जेक्ट का सिलेक्शन किया था, अब वापस से आपको सिलेक्शन करना पड़ेगा किसका, टेक्निक का, कि कौन सा तरीका, कौन सी मेथड आप इवेल्युएशन के लिए अपनाओगे, ठीक है। अब आप क्या करोगे, यूज़ करोगे उस टेक्निक का। यूज़ करने के बाद आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर रिजल्ट भी यहीं पर मिल जाएगा। जैसे ही आपने टेक्निक यूज़ करी आपको रिजल्ट मिल गया। रिजल्ट मिलने के बाद आप क्या देखते हो, फीडबैक देखते हैं, मतलब उसका क्या करा आपने, जनरलाइज्ड करा है, एक्सप्लेनेशन एवं जनरलाइज करा है उस रिजल्ट का। तो एक बार और बिना देखे आप याद करो। सबसे पहले हमने देखा था सिलेक्शन ऑब्जेक्ट का, फिर हमने एनालिसिस किया उस ऑब्जेक्ट का, फिर हमने सिलेक्शन किया किसका, टेक्निक का, फिर हमने क्या किया, रिजल्ट बनाया, ठीक है, use of technique and making the result, और लास्ट में हमने क्या कर लिया, जनरलाइज्ड कर दिया। तो ये इस तरीके से पांचों स्टेप को आप याद रख सकते हो S A S U G करके। तो कभी भी आपसे पूछ लिया जाए कि इवेल्युएशन की थर्ड स्टेप क्या होती है, तो सिलेक्शन करना, किसका सिलेक्शन करना, इवेल्युएशन टेक्निक का। लास्ट स्टेप क्या होती है, इसमें आपको फीडबैक भी दिख सकता है क्योंकि लास्ट में तो हमें फीडबैक मिल जाता है, ठीक है। तो जनरलाइज करना, एक्सप्लेनेशन करना और लास्ट में हमें फीडबैक मिल जाना, ये इसकी लास्ट स्टेप होती है। तो ये पाँचों स्टेप हो गई। अब आप इसको कैसे समझ सकते हो, हम बच्चों के ऊपर इस चीज, ये जो ट्रिक है इसको कैसे अप्लाई किया जाता है, तो इसको एक अपन एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। देखो, इसको हम लोग अभी का जो टाइम चल रहा है, ये लॉकडाउन टाइम चल रहा है, इसमें हम चाय के एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लो कि आप पहली बार चाय बनाना सीख रहे हो, तो सबसे पहले आपने क्या करा है कि आज आपने ऑब्जेक्टिव डिसाइड किया है कि आज आप कैसे भी करके चाय बनाना सीख कर रहोगे कि आखिरकार चाय बनाई कैसी जाती है और कितने अच्छे तरीके से, टेस्टी तरीके से हम लोग चाय को बना सकते हैं। सेकंड, आपने पहले तो आपने क्या करा, अपना गोल डिसाइड कर लिया, आपने ऑब्जेक्टिव डिसाइड कर लिया। सेकंड में आपने क्या किया, आप उसका एनालिसिस कर रहे हो ऑब्जेक्टिव का, ठीक है, क्योंकि क्या कर रहे थे घर में हमारी जो मदर थी या जो भी जो चाय बनाते हैं, हम लोगों ने उनको एनालिसिस किया पूरा कि वो किस तरीके से चाय बनाते हैं, तो ये पूरी मेथड हमने उनसे सीखी, उनको बनाते हुए देखा, तो हमने क्या किया, पूरा एनालिसिस किया है कि किस तरीके से बनाई जाती है।
थर्ड स्टेप में हमने देखा सिलेक्शन ऑफ इवेल्युएशन टेक्निक। अब आपने सोचा है कि आप किस तरीके से बनाएंगे, क्योंकि तरीके भी यहाँ पर बहुत अलग-अलग होते हैं। एक तो हमारा टी बैग होता है, उसके थ्रू बना सकते हैं, और भी मेथड हो सकती है कि सबसे पहले आप लोग क्या करें, जो पैन होता है उसके अंदर पहले पानी को गर्म कर लें, उसके बाद दूध डाल दें, या फिर पहले ही दूध को गर्म कर लें और डायरेक्टली इस तरीके से बना लें। तो आपने क्या करा, ये जो तीन तरीके के मेथड होती है इसमें से कोई भी एक आपने सिलेक्ट कर ली। तो थर्ड स्टेप हमारी यहाँ तक कंप्लीट हो जाती है। एक बार और देखो, सबसे पहले हमने क्या करा, हमारा गोल डिसाइड किया कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ऑब्जेक्टिव हमने डिसाइड कर लिया, टी बनाना है। सेकेंड है आपने एनालिसिस किया, जो भी बना रहे थे आपने उसको देखा है, उसको समझने का ट्राई किया है, पूरा एनालिसिस किया है कि किस तरीके से बनाई जाती है, तो प्रोसीजर आपने समझ ली। फिर आपने टेक्निक का यूज़ करा, आपने टेक्निक देखी कि आप कौन से तरीके से बनाएंगे। तीन अलग-अलग तरीके हैं, तीनों में से आपने कोई भी एक तरीका चुन लिया, एक मेथड आपने चुन ली। फोर्थ में आपने क्या किया, उस टेक्निक का यूज़ किया, चाय बनाई और उसका रिजल्ट देखा कि ये वाले टी बैग से बनाना ज़्यादा अच्छा रहता है या फिर पानी डालने वाला, या फिर पहले दूध डाल दो, तो कौन सी वाली टेक्निक यहाँ पर सही रही, आपने उसका एक रिजल्ट निकाला। और लास्ट में आपने क्या किया, उसको जनरलाइज किया, पूरा फीडबैक देखा कि कौन सी वाली यहाँ पर सही रहती है, किसका टेस्ट सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है। तो आप इस एग्जाम्पल के थ्रू भी इस चीज़ को समझ सकते हो। सबसे पहले आपको ऑब्जेक्टिव डिसाइड करना है, उसके बाद आपको एनालिसिस करना है कि किस तरीके से बनाई जाएगी, ठीक है। ऑब्जेक्टिव जो भी आपने डिसाइड किया उसका पूरा आप एनालिसिस करो, प्रोसीजर को समझो, फिर आप टेक्निक तरीका ढूंढो। फोर्थ में आप क्या करो, रिजल्ट निकालो कि तीनों में से कौन सी वाली सही थी, और लास्ट में आप क्या करो, उसका एक रिजल्ट निकाल कर देखो, फीडबैक देखो कि उसके फीडबैक में क्या निकल कर आया, इन तीनों में से आपको कौन सी वाली पसंद आई, टी बैग वाली या फिर पानी उबाल कर उसके अंदर चाय को उबाल लेना और उसके बाद लास्ट में मिल्क डालना, ये वाली, या फिर जो एक नॉर्मल तरीके से बनाई जाती है प्रॉपर, पहले मिल्क डाला जाता है, ठीक है, उसके बाद फिर शक्कर, फिर चाय, ऐसे करके डाली जाती है। तो कौन सी प्रोसीजर तीनों में से किसका फीडबैक यहाँ पर आपको सही लगता है, ठीक है। इस तरीके से आप कैसे भी चाहो तो कैसे भी करके, या फिर आप डायरेक्टली इस ट्रिक के थ्रू समझना चाहो। मेन टारगेट ये है कि आपको ये पांचों स्टेप लाइन से याद होना चाहिए कि किसके बाद कौन सी स्टेप आती है। ओके, चलिए इसके अंदर हम तीन चीज़ें सीखेंगे। सबसे पहला होता है हमारा इवेल्युएशन, दूसरा होता है हमारा असेसमेंट और तीसरा होता है मेजरमेंट, ठीक है। तो मेजरमेंट यहाँ पर बहुत छोटी चीज़ होती है, उसके बाद हमारा आता है असेसमेंट और उससे भी बड़ा होता है हमारा इवेल्युएशन। मेजरमेंट को हिंदी में बोला जाता है मापन। बहुत छोटा एरिया होता है जहाँ पर हम बच्चों का जो रिजल्ट होता है, जैसे कि हम लोग बोलते हैं ना कि परसेंटेज, क्वांटिटी बेस्ड जो रिजल्ट रहता है, जैसे बच्चों का टेस्ट लिया गया तो बच्चों को 10 में से 8 मार्क्स आए, 7 मार्क्स आए, 6 मार्क्स आए, जिसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं, वो चीज़ आपकी कहाँ पर आती है, मेजरमेंट के अंदर आती है। दूसरा हम यदि बात करें असेसमेंट, तो असेसमेंट के अंदर हमारी क्वालिटी बेस्ड वर्क आता है। क्वालिटी यहाँ पर बच्चे जो कौन कौन सी एक्टिविटी कर रहे हैं, बच्चों का बिहेवियर कैसा है, ठीक है, इस तरीके से जितनी भी बच्चों के अंदर क्वालिटी है वो यहाँ पर हमारे असेसमेंट के अंदर आ जाएगी। और मेजरमेंट और असेसमेंट को मिलाकर हम लोग फाइनल एक रैंक बनाते हैं बच्चों की, जो फाइनल उनका रिजल्ट बनाती है, उसके अंदर हमारा क्वांटिटी भी आ जाता है और क्वालिटी भी आ जाता है। तो ये चीज़ क्या कहलाती है, इवेल्युएशन कहलाती है। तो सबसे छोटी चीज़ क्या हो गई, मेजरमेंट, ठीक है, इसको हिंदी में मापन बोलेंगे। असेसमेंट को हिंदी में आकलन बोला जाता है और इवेल्युएशन को हिंदी में बोला जाता है मूल्यांकन, ठीक है। मेजरमेंट, असेसमेंट और इवेल्युएशन। इवेल्युएशन काफ़ी बड़ा होता है क्योंकि इसके अंदर हम मेजरमेंट भी कर लेते हैं, बच्चों के परसेंटेज को भी मेज़र कर लेते हैं और साथ ही उनका व्यवहार, उनका बिहेवियर कैसा है, ये चीज़ भी यहाँ पर मेज़र कर ली जाती है। मतलब कि क्वांटिटी के साथ साथ हम बच्चों की क्वालिटी, उनके गुणों को भी मेज़र कर लेते हैं। तो ये तीनों चीज़ें इस तरीके से बनती है। एक बार और आप इसका वेन डायग्राम देख सकते हैं किस तरीके से बनता है। सबसे पहले इसके अंदर क्या आता है, सबसे छोटा क्या होता है, सबसे छोटा हमारे पास होता है मेजरमेंट, मापन, उससे बड़ा होता है हमारा असेसमेंट, आकलन, और उससे बड़ा होता है हमारा इवेल्युएशन, मूल्यांकन। ये हमारा क्वांटिटी रिजल्ट बेस्ड होता है, परसेंटेज में रिजल्ट आता है या फिर ग्रेडिंग मिलती है। यहाँ पर बच्चों की क्वालिटी, गुणों का अध्ययन किया जाता है और यहाँ पर फाइनल जाकर एक रैंक डिसाइड कर दी जाती है जो उनका फाइनल रिजल्ट बनाती है, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें हो गई। देखो इवेल्युएशन के अंदर ये चीज़ यहाँ पर मेंशन भी की हुई है, evaluation involve assessment and measurement और इट इज़ कॉम्प्रिहेंसिव, काफ़ी व्यापक, काफ़ी ब्रॉड लेवल पर इसका एक ब्रॉड लेवल होता है, ठीक है, क्योंकि बहुत बड़े स्तर पर हम इसका चयन करते हैं। तो ये दोनों छोटी चीज़ें हो गई, स्मॉलर उससे बड़ा असेसमेंट, मेजरमेंट से बड़ा असेसमेंट और असेसमेंट से बड़ा इवेल्युएशन। अब एक अच्छे टेस्ट की क्या-क्या क्वालिटीज़ होती है, क्योंकि हम इवेल्युएशन कर रहे हैं, क्योंकि पहली लाइन ही हमने क्या पढ़ी थी कि हम इवेल्युएशन और टेस्टिंग को अलग नहीं कर सकते, दोनों एक दूसरे से जुड़ी हुई चीज़ें, या फिर आप दोनों बोल सकते हो दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। तो अच्छे टेस्ट की क्या-क्या क्वालिटीज़ होती है, तो सबसे पहला जो चीज़ यहाँ पर बताई गई है, a good test in English should measure the all four qualities. एक अच्छे टेस्ट के अंदर बच्चों की चारों क्वालिटीज़ को मेज़र करने की कैपेबिलिटी होना चाहिए। अब चार क्वालिटीज़ क्या होती है, चार क्वालिटीज़ होती है L S R O W, listening सुनना, स्पीकिंग बोलना, रीडिंग पढ़ना और राइटिंग लिखना। तो एक टेस्ट के अंदर बच्चों की चारों क्वालिटीज़ का पता टीचर को चल जाना चाहिए, क्योंकि मोस्टली जो टेस्ट लिए जाते हैं वो क्या होते हैं, हमारे रिटर्न बेस्ड होते हैं। तो रिटर्न में हम बच्चों की सिर्फ राइटिंग स्किल का ही पता लगा पाते हैं, बच्चों की हमें लिसनिंग स्किल, बच्चों की स्पीकिंग स्किल, बच्चों की रीडिंग स्किल का पता नहीं चल पाता है। तो एक अच्छे टेस्ट में ये चारों क्वालिटीज़ होना चाहिए जिससे बच्चों की लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग चारों स्किल को मेज़र किया जा सके, ठीक है। सेकेंड बात करते हैं, there should be a variety of items but the test should be design carefully, the purpose behind the test should be very clear. क्या चीज़ बताई गई है सेकेंड पॉइंट में कि there should be a variety of items. अब जब हम टेस्ट लेते हैं बच्चों का तो बहुत सारे तरीके के भी टेस्ट हो सकते हैं, जैसे कि ओरल टेस्ट होता है, ठीक है, रिटर्न टेस्ट होते हैं, यहाँ पर प्रोजेक्ट, बच्चों को प्रोजेक्ट बनाने को दिया गया, मतलब एक्टिविटी बेस्ड टेस्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे आइटम्स हो सकते हैं, आइटम इन द सेंस के अलग-अलग प्रकार के टेस्ट होते हैं, बट जब हम उन टेस्ट को डिज़ाइन करते हैं तो बहुत केयरफुली हमें वो चीज़ डिज़ाइन करनी पड़ती है। अब एक पर्टिकुलर कोई टेस्ट ले तो जैसे रिटर्न टेस्ट हो गया, ये एक प्रकार का क्लोज एंडेड टेस्ट होता है, ठीक है। अब इसके अंदर हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि हमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पर डालने होंगे, हमें फिल इन द ब्लैंक्स डालने होंगे, हमें ट्रू फॉल्स डालने होंगे, यहाँ पर हमें शॉर्ट आंसर डालने होंगे, लॉन्ग क्वेश्चन जो रहते हैं वो डालने होंगे। तो इस प्रकार के जो टेस्ट रहते हैं उनको काफ़ी केयरफुली बहुत ध्यान से डिज़ाइन करना पड़ता है। और इसके पीछे का जो पर्पस रहता है कि टेस्ट को डिज़ाइन करने का पीछे का जो पर्पस है कि क्यों आपने डिज़ाइन किया है, किस लेवल के बच्चों के लिए डिज़ाइन किया है, वो काफ़ी यहाँ पर क्लियर होना चाहिए। तो there should be a variety of items, यहाँ पर वेराइटी ऑफ आइटम्स हो सकते हैं। The test should be design where carefully, test को काफ़ी केयरफुली डिज़ाइन करना चाहिए और इसके पीछे का जो पर्पस है वो काफ़ी क्लियर होना चाहिए, ठीक है। The language of the question should be clear, जो भी क्वेश्चन में पूछा गया है जैसी उस क्वेश्चन की लैंग्वेज है वो काफ़ी क्लियर होना चाहिए, बच्चे को आसानी से समझ में आनी चाहिए, ठीक है। उन्हें ब-, किसी टीचर की या किसी भी हेल्प नहीं लगनी चाहिए कि वो क्वेश्चन को एक्सप्लेन करे देन बच्चा उसको सॉल्व करे। तो जो क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है वो काफ़ी क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमें बता रहा है in case of essay type question the approximate length of the answer should be mentioned. आप देखते हैं कि जो ऐसे मतलब लॉन्ग टर्म के जो क्वेश्चन होते हैं लंबे लंबे, तो उसमें क्या दिया हुआ रहता है, पीछे क्वेश्चन के पीछे लिमिट रहती है, 300 वर्ड्स, 300 शब्दों में अपना आंसर दें, 150 शब्दों में अपना आंसर दें। तो जो लिमिट होती है, लेंथ जो होती है क्वेश्चन की, उसकी लिमिट पहले से मेंशन कर देनी चाहिए कि बच्चों को इतनी लाइन में वो आंसर लिखना है, ताकि बच्चे भी खुद सेटिस्फाई हो पाए कि हमने जो आंसर लिखा है वो हमारे मार्क्स लाने के लिए सफिशियंट है या नहीं है। तो in case of essay type question, मतलब कि जब बड़े-बड़े क्वेश्चन का आंसर लिखना होता है बच्चों को, तो वहाँ पर हमें लेंथ यहाँ पर डिसाइड करके रखना चाहिए। तो क्योंकि आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक टेस्ट बना रहे हैं बच्चों का, तो आपको सारी लिमिट्स पता होनी चाहिए कि आपको किन-किन चीज़ों का यहाँ पर ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट है objective type question should be set, it test the real knowledge and ability of the student. यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ शॉर्ट और लॉन्ग ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपने सेट कर दिए हो, यहाँ पर आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी डालने होंगे, जिससे बच्चों की जो रियल एबिलिटी है, उनका जो नॉलेज है उसका आप पता कर सकते हैं। क्योंकि मोस्टली क्या होता है कि बच्चे जो होते हैं बहुत सारे जिनकी राइटिंग स्किल्स होती है, मतलब कि वो समझते तो सारी चीज़ें, जैसे कि आपने क्लास में कोई भी चैप्टर को एक्सप्लेन किया, बच्चों ने बहुत अच्छे से उसको समझ लिया है, लेकिन उनको लिखना नहीं आता है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, जिसके अंदर true false, fill in the blanks, match the column, इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर क्या होता है कि आंसर भी वहाँ पर लिमिटेड होंगे, जैसे कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में 1 2 3 4 चार ऑप्शन रहेंगे तो बच्चा आसानी से एक को सिलेक्ट करके मार्क्स वहाँ से गेन कर सकता है। तो सिर्फ बच्चे के अंदर राइटिंग स्किल नहीं होने के कारण वो फेल हो जाए तो ये चीज़ गलत हो जाएगी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी आप क्या कर सकते हैं, अपने टेस्ट में डाल सकते हैं। डाल सकते हैं नहीं, डालना ही पड़ता है, ठीक है। ये पूरा करिकुलम में सेट किया हुआ है कि पाँच नंबर का आपको ये सेट करना है, पाँच नंबर का मैच दी कॉलम होगा। इस तरीके से बच्चा यदि राइटिंग स्किल में अगर नहीं कर पा रहा है तो दूसरी स्किल के थ्रू वो वहाँ पर स्कोर कर लेगा। नेक्स्ट देखिए, a good test of English should cover many areas of the subject matter as as matter as possible. यहाँ चीज़ क्या बताई गई है कि जो इंग्लिश का टेस्ट होता है, क्योंकि हम इंग्लिश की बात करें पर्टिकुलर, तो जब इंग्लिश का टेस्ट डिज़ाइन किया जाता है तो बहुत सारे एरिया को कवर किया जाए, इस तरीके से यहाँ पर टेस्ट को डिज़ाइन किया जाना चाहिए। अब बहुत एरिया कवर हो जाए इन द सेंस कि पर्टिकुलर बहुत सारे चैप्टर को यहाँ पर कवर कर लिया जाए, cover many areas of the subject, बहुत सारे एरियाज को कवर कर लिया जाए, उसमें प्रिपोजिशन आ जाए, ठीक है, बच्चों के लिए एडजेक्टिव आ जाए, एडवर्ब आ जाए, टेंस आ जाए, वॉइस आ जाए, नरेशन आ जाए, ठीक है, और जितने भी आर्टिकल्स होते हैं सारे एरिया वहाँ पर कवर हो जाने चाहिए। कुछ क्वेश्चन को आप ऐसे डाल दो, कुछ क्वेश्चन को आप जैसे थ्योरी बेस्ड होते हैं, हमारे लेसन वाइज होते हैं, तो वहाँ पर डाल दो। तो इस तरीके से प्रॉपर अरेंज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। The test instruction should be clear, brief and even in nature. यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो टेस्ट के इंस्ट्रक्शन है कि किस तरीके से टेस्ट को डिज़ाइन करना है वो काफ़ी क्लियर होना चाहिए, बच्चों को वो आसानी से और एक बार पढ़ने पर समझ आ जाए, और नेचर नेचुरल होना चाहिए। नेचुरल कैसे होना चाहिए, जैसे कि लिखा हुआ है कि आपको एनी टू, मतलब कि तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं उसमें से कोई भी दो सॉल्व करने हैं, तो शॉर्ट में और काफ़ी अच्छे तरीके से आप वहाँ पर उस चीज़ को एक्सप्लेन कर दो ताकि बच्चा जब पेपर को पढ़े तो उसको आसानी से एक ही बार में ये चीज़ें समझ आ जाए, उसको कोई एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन की नीड यहाँ पर नहीं लगनी चाहिए। एट पॉइंट हमें बता रहा है the student should be able to give answer to the required number of question within the time limit. The test should be such that it can be done by average student in allotted time. क्या चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है कि the student should be able to give answer to the required number of question within the limited time. जब हमने क्वेश्चन पेपर को डिज़ाइन किया था तो हमें ये चीज़ भी ध्यान रखनी होगी कि जब हमने ऐसे टाइप के क्वेश्चन दिए जहाँ पर बच्चों को थ्री हंड्रेड वर्ड्स में अपना आंसर लिखना है, तो क्या पूरा पेपर वो विद इन टाइम लिमिट, यदि टू आवर का टाइम सेट किया हुआ है कि दो घंटे में आपको ये पेपर सॉल्व करके देना है, तो उसमें वो सारे क्वेश्चन का आंसर कर पाए, इस प्रकार का हमें टाइम सेट करना चाहिए। और एक एवरेज स्टूडेंट जो होता है, क्योंकि हमने देखा है कि एक जो अच्छा पढ़ने वाला जो बच्चा होगा वो आसानी से पेपर को काफ़ी जल्दी सॉल्व कर लेगा, लेकिन एवरेज बच्चा जो होता है, एवरेज स्टूडेंट जो होता है, उसे टाइम लगता है, वो एवरेज बच्चा भी उस अलॉटेड जो फिक्स टाइम दिया हुआ है टू आवर का, उसमें आसानी से उस पेपर को सॉल्व करे। इस तरीके का पूरा हमें टेस्ट को डिज़ाइन करना होगा, ठीक है। तो क्या चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है, the student should be able to give answer to the required number of question within the time limit. ऐसा नहीं करना है कि हमने बीस क्वेश्चन रख दिए, बड़े बड़े बीस क्वेश्चन रख दिए और टाइम सिर्फ टू टू आवर का यानी कि दो घंटे का ही दिया, तो उसमें बच्चा, कोई भी बच्चा इतने सारे क्वेश्चन को एक साथ नहीं कर पाएगा, हो सकता है कि चार से पाँच क्वेश्चन उसके छूट जाएंगे। तो पूरे टेस्ट को ऐसे डिज़ाइन करना होगा कि हर एक बच्चा वहाँ पर एटलीस्ट नाइन्टी ट्वेंटी क्वेश्चन तो कर ही पाए। ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। The test should be neither too difficult nor too easy, it should be applicable to weak, average and bright student. Paper बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा ईजी नहीं होना चाहिए, ताकि वो तीनों जो बच्चे होते हैं, जो कमज़ोर पुअर बच्चे होते हैं, एवरेज स्टूडेंट होते हैं और जो ब्रिलियंट ब्राइट स्टूडेंट होते हैं, तीनों आसानी से और बहुत अच्छे तरीके से उस पेपर को सॉल्व कर पाए। इन द सेंस कि हमारा जो टेस्ट पेपर है वो काफ़ी लास्टेबल होना चाहिए, मतलब हिंदी में बोले तो काफ़ी लचीला होना चाहिए, ताकि हर एक स्टूडेंट उसको आसानी से क्रैक कर सके। A good English test should be a combination of, जब हम इंग्लिश का टेस्ट पेपर डिज़ाइन करते हैं तो उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के 25% क्वेश्चन होना चाहिए, शॉर्ट आंसर 25% होना चाहिए और ऐसे टाइप का जो वेटेज होना चाहिए वो 50% होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव टाइप वही ट्रू फॉल्स सब कुछ आ जाएंगे, शॉर्ट वन लाइनर और ये सारी चीज़ें 3 से 4 लाइन में अपना आंसर लिखना, उसका 25% का वेटेज रहता है और ऐसे टाइप वो 50 नंबर के क्वेश्चन यहाँ पर हो सकते हैं। अगर बच्चा लॉन्ग टर्म के जो क्वेश्चन याद नहीं कर पाया तो वो 25 मार्क्स यहाँ से स्कोर कर सकता है और 23 टू 24 नंबर जो है वो यहाँ से आसानी से कवर कर लेगा और उस एग्जाम को वो बच्चा यहाँ पर क्लियर कर सकता है। तो ऐसे टाइप पर भी इतना वेटेज नहीं रखना है, तो बच्चे ऑब्जेक्टिव और शॉर्ट टर्म से बहुत सारे जो नंबर है वो कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं सीसीई की। ये तो हमने बात कर ली कि एक अच्छे टेस्ट में क्या-क्या क्वालिटीज़ होना चाहिए। अब सीसीई की क्या-क्या क्वालिटीज़ हो सकती है। सीसीई को हिंदी में बोला जाता है, इंग्लिश में बोला जाता है इसको कंटिन्यूस और कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, और हिंदी में हम लोग बोलते हैं सतत व व्यापक मूल्यांकन। हम बच्चों का कितने तरीके से और कितने अच्छे तरीके से मूल्यांकन कर सकते हैं वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। देखो pattern of the evaluation, CCE में किस तरीके का बच्चों का इवैल्यूएशन होता है। Unlike CBSE's old pattern of the only one test at the end of the academic year, the CCE conduct several. क्या चीज़ बताई गई है कि जो सीबीएसई का ओल्ड पैटर्न था उसमें क्या किया जाता था कि पूरे एक साल में एक ही बार एग्जाम होती थी, लेकिन अब क्या कर दिया गया, इसने अपना पैटर्न चेंज कर दिया है और यहाँ पर साल में कई एग्ज़ाम ली जाती है। क्योंकि एकदम से क्या होता है कि पूरे साल भर बच्चा मेहनत करता है और जब सेशन एंड होने के टाइम पर उसका एग्ज़ाम लिया जाता है तो बच्चा काफ़ी प्रेशर में आ जाता है, क्योंकि पूरे साल भर जो भी उसने पढ़ा है उसको पूरा रिवाइज़ करना, पूरा याद करना, तो एकदम से बहुत ज़्यादा प्रेशर बच्चों के ऊपर आ जाता है। तो इस प्रेशर को ख़त्म करने के लिए ये पैटर्न अपनाया गया कि साल में बहुत सारी बार और छोटी-छोटी एग्ज़ाम ली जाए ताकि बच्चों के ऊपर प्रेशर भी नहीं रहे और साथ में उनको यहाँ पर फीडबैक, प्रतिपुष्टि भी मिलती रहे। तो यहाँ पर दो टाइप के टेस्ट होते हैं, नॉर्मली बोला जाता है फॉर्मेटिव और समेटिव टेस्ट। फॉर्मेटिव को यहाँ पर एफ ए से शो किया गया है क्योंकि फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है और समेटिव असेसमेंट होता है। फॉर्मेटिव असेसमेंट को हिंदी में बोला जाता है रचनात्मक आकलन, ठीक है, और समेटिव असेसमेंट को हिंदी में बोला जाता है योगात्मक आकलन। मैं चीज़ें यहाँ पर हिंदी में आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये, ये चीज़ें आपको सीडीपी में भी यानी कि बाल विकास और शिक्षा शास्त्र जो होता है वहाँ पर भी हेल्प करेगी। सेम टॉपिक हमारा वहाँ पर भी आता है। तो दो टाइप के टेस्ट होते हैं, फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है और समेटिव असेसमेंट होता है। अब एक साल में दो सेशन, जैसे कि हम लोग सेमेस्टर पद्धति सुनते हैं ना, सेमेस्टर सिस्टम हो गया है, तो एक साल में दो सेशन होते हैं। ये आपका पहला सेशन है और ये आपका दूसरा सेशन होता है, ठीक है। तो पहले सेशन में आपके दो फॉर्मेटिव टेस्ट होते हैं और एक समेटिव टेस्ट होता है। दूसरे सेशन में आपके दो फॉर्मेटिव टेस्ट होते हैं और एक फाइनल समेटिव टेस्ट होता है। और इस पूरे सेशन को मिलाकर आपका एक रिजल्ट निकलता है। जैसे बच्चा सिक्स क्लास में पढ़ रहा है तो ये पूरा टेस्ट देने के बाद उसका फाइनल रिजल्ट निकल कर आएगा, ठीक है। तो ये तीन फॉर्मेटिव हो गए, यहाँ पर चार फॉर्मेटिव हो गए, F A one, F A two, F A three, F A four और दो समेटिव टेस्ट हो गए। देखो अब इसमें हमें ये जानना है कि फॉर्मेटिव असेसमेंट और समेटिव असेसमेंट में डिफरेंस क्या होते हैं, क्यों फॉर्मेटिव असेसमेंट को समेटिव असेसमेंट से अलग किया हुआ है। तो देखो फॉर्मेटिव असेसमेंट में क्या होता है कि जब बच्चा स्कूल में एंटर होता है तो एकदम से हम उसका एग्जाम नहीं ले सकते हैं, तो फॉर्मेटिव असेसमेंट में छोटे छोटे से टेस्ट लिए जाते हैं। अब ये छोटे छोटे टेस्ट क्या होते हैं, छोटे छोटे टेस्ट कुछ इस तरीके से होते हैं कि बच्चों को एक प्रोजेक्ट बनाने को दे दिया, ठीक है, बच्चों को एक ड्राइंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने को बोला, बच्चों को कुछ स्कूल एक्टिविटी गेम्स वगैरह हो गए तो उसमें पार्टिसिपेट करने को बोला, बच्चों का पूरा बिहेवियर चेक किया कि बच्चे का व्यवहार टीचर्स के प्रति कैसा है, दूसरे स्टूडेंट के प्रति कैसा है, बच्चे ऑनेस्ट है कि नहीं है, बच्चे टाइम पर होमवर्क करके ला रहे हैं कि नहीं, बच्चों ने अपना असाइनमेंट टाइम पर कंप्लीट किया कि नहीं। ये सारी जो चीज़ें होती है, छोटी छोटी सी चीज़ें जो दस दस बीस बीस मार्क्स देकर जाती है, ये सारी चीज़ें हमारे फॉर्मेटिव असेसमेंट के अंदर आती है, ठीक है। हम देखते हैं ना क्लास टेस्ट वगैरह छोटे-छोटे जो टेस्ट होते हैं वो सारे हमारे फॉर्मेटिव टेस्ट के अंदर आते हैं। अब आप ये देखो कि जब हमने, हम जब हमारे स्कूल टाइम में थे, जब हमारे क्लास टेस्ट होते थे तो एक वीक के अंदर हमारा रिजल्ट भी आ जाता था। मान लो दस मार्क्स का टेस्ट होता था तो दस में से हमें छः मार्क्स आते थे, पाँच मार्क्स का होता था तो चार भी आते थे, तीन भी आते थे, ज़ीरो भी आए हैं। तो एट अ टाइम हमें क्या हो रहा है, फीडबैक मिल रहा था। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि फॉर्मेटिव असेसमेंट में क्या होता है, टाइम टू टाइम हमें फीडबैक मिलता रहता है। जैसे कि टेस्ट वन में कम मार्क्स आए, फॉर्मेटिव असेसमेंट वन में हमारे कम मार्क्स आए, तो हम क्या करेंगे, अच्छी मेहनत करके फॉर्मेटिव टेस्ट टू में अच्छे मार्क्स लेकर आ जाएंगे, ठीक है। फॉर्मेटिव टेस्ट टू में भी मान लो कम मार्क्स आते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, फाइनल जो हमारी एग्जाम होती है, ये जो समेटिव एग्जाम होती है ये कैसे होती है, पेन पेपर बेस्ड होती है। पेन पेपर बेस्ड आप ऐसे याद रखो कि हम लोग प्रॉपर एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं, टीचर आ रहा है, उन्होंने हमको पेपर दिया है, हम लोग घर से हमारा जो क्या बोलते हैं उसको एडमिट कार्ड, प्रवेश पत्र लेकर गए, ठीक है। तो इस तरीके से जो एग्जाम हॉल में बैठकर आप जो एग्जाम देते हो उसे हम बोलते हैं समेटिव टेस्ट, समेटिव असेसमेंट। और नॉर्मल जो क्लास में हमारे जो टेस्ट लिए जाते हैं वो हमारे लिए क्या कहलाते हैं, फॉर्मेटिव टेस्ट कहलाते हैं। इसीलिए तो इसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, रचनात्मक, मतलब कि पूरे ये क्रिएटिविटी बेस्ड होते हैं। समेटिव मतलब योगात्मक, पूरा आपने इतने टाइम में जो भी पढ़ा है इन महीनों में, क्योंकि चार महीने के आसपास ही हो जाते हैं, तीन से चार महीने के आसपास, तो इसमें जो भी आपने पढ़ा उसका फाइनल एग्जाम आपका यहाँ पर होता है। फिर आपका पूरा सिलेबस खत्म, फिर वापस आप नई चीज़ें यहाँ पर आकर पढ़ते हो। अब ये जो है आपने यहाँ तक जितना भी पढ़ा, ये आपकी फाइनल एग्जाम जो होती है, एक एग्जाम और होगी, उसमें नहीं पूछा जाएगा। नई कॉपी बना लो, नए वगैरह सब कुछ नया ले लो। वापस से आपके फॉर्मेटिव टेस्ट थ्री और फोर होते हैं हमारे, ठीक है, अगस्त सितंबर अक्टूबर के आसपास ये होते हैं। और वापस से क्या होता है, एक फाइनल एग्जाम लिया जाता है। अब इस एग्जाम का रिजल्ट, मतलब ये वाला एग्जाम का रिजल्ट और ये वाला एग्जाम का रिजल्ट मिलकर हमारा एक फाइनल मेरिट बनती है। ये चीज़ें भी उसके अंदर जुड़ेगी। दस दस परसेंट का इसका वेटेज रहता है, ठीक है। मतलब मान लो बच्चों ने दस में से जितना भी स्कोर यहाँ पर किया होगा, तो ये मार्क्स हमारा फाइनल जो ग्रेडिंग मिलता है बच्चों को A plus, A B, B plus B, उसमें जुड़ने में काम आता है और इसी से बच्चों का रिजल्ट बनता है। तो एक साल में टोटल कितने टेस्ट होते हैं? चार टेस्ट होते हैं फॉर्मेटिव और दो होते हैं समेटिव। यहाँ पर बच्चों को फीडबैक मिलता है। आपसे पूछ लिया जाए क्या फॉर्मेटिव टेस्ट जो होते हैं उसमें बच्चों को फीडबैक दिया जा सकता है क्या, तो हाँ दिया जा सकता है। क्या समेटिव टेस्ट में बच्चों को फीडबैक मिलता है क्या, तो नहीं मिलता है। समेटिव टेस्ट जो होता है उसमें बच्चों को फीडबैक नहीं मिलता है, यहाँ पर एक फाइनल रिजल्ट बनकर आता है, ठीक है। अब इसमें आपने स्कोर किया या नहीं किया ये आपकी मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है। इसमें आपको कोई भी फीडबैक मतलब कि ऐसा नहीं पता चलेगा कि आपने कम मार्क्स लिए थे तो आप फिर से एग्जाम दे दो या अगले टेस्ट में कवर कर लेना, नहीं, यहाँ पर आपका एक फाइनल रिजल्ट बन चुका होता है। लेकिन फॉर्मेटिव टेस्ट वन में यदि हम कम मार्क्स लेकर आए तो टू में अच्छा स्कोर कर सकते हैं, थ्री में कम मार्क्स लाएँ तो हम फोर में अच्छा स्कोर करके अपने नंबर को वहाँ पर इंक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं वो हम लोग देख लेते हैं। देखो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, Teachers use formative assessment to improve instructional method and student feedback throughout the teaching and learning process. What are the formative assessment? ठीक है, यहाँ पर आपसे क्या पूछा हुआ है आप खुद से समझने का इसको ट्राई करिए, ऑप्शन भी आप देखिए, फिर हम इसको डिस्कस करते हैं। Entrance exam, ongoing assessment, reviews and observation in the classroom, they are used to evaluate the effective and instructional program, या फिर judgement on of student competency. तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, आप थोड़ा सा टाइम इसके अंदर ले सकते हैं, आप वीडियो को रोकिए और थोड़ा सा इसको समझने का ट्राई करिए क्या चीज़ यहाँ पर पूछी हुई है। तो देखिए इसको अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो teachers are teachers use formative assessment to improve instructional method and student feedback throughout the teaching and learning process. मतलब क्या चीज़ यहाँ पर बताई गई है कि टीचर जो है फॉर्मेटिव असेसमेंट का यूज़ कर रहा है, मतलब कि वो F A one, F A two, F A three, F A four था ना, वो वाले टेस्ट ले रहा है, छोटे छोटे से टेस्ट ले रहा है और बच्चों का फीडबैक उसको मिल रहा है टू इम्प्रूव इंस्ट्रक्शनल मेथड, ताकि बच्चों की अच्छे से वो अच्छे से उनको पढ़ा पाए, अच्छे से इंस्ट्रक्शन दे पाए और साथ ही स्टूडेंट का फीडबैक उसको मिल पाए throughout the teaching and learning process. बच्चों का फीडबैक, जैसा टीचर बच्चों को पढ़ा रहा है उसके अकॉर्डिंग टीचर को फीडबैक भी मिल रहा है। तो ये किस प्रकार का फॉर्मेटिव असेसमेंट है या फिर ये किस तरीके से लिया जा सकता है, तो क्या एक एंट्रेंस एग्जाम के रूप में लिया जाता है। तो सेकेंड है ऑनगोइंग असेसमेंट, रिव्यू और ऑब्जर्वेशन के थ्रू, और थर्ड ऑप्शन हमें बोल रहा है they they are used to evaluate the effectiveness and of the instruction program या फिर judgement of a student competency. तो पहला ऑप्शन तो ऐसे ही गलत हो गया, इसका सही आंसर होगा option number B. Entrance exam जो होता है एक प्रकार का समेटिव असेसमेंट होता है, क्योंकि पेन पेपर वाला एग्जाम होगा तो वो एक प्रकार का समेटिव असेसमेंट हो गया, तो ये चीज़ यहाँ पर गलत हो गई। थर्ड क्यों गलत हुआ है, they are used to evaluate the effectiveness of a instruction program, इसलिए मूल्यांकन किया जाता है ताकि इंस्ट्रक्शन को अच्छे से कंडक्ट करवाया जा सके, तो ये चीज़ भी गलत हो रही है। जजमेंट ऑफ स्टूडेंट, बच्चों को हम जज करते हैं उनकी कॉम्पिटेंसी को, वो किस तरीके से कार्य कर रहे हैं, तो वो चीज़ भी गलत हो जाती है। तो ये चीज़ ऑनगोइंग असेसमेंट के रूप में हो सकती है, रिव्यू के रूप में हो सकती है, ऑब्जर्वेशन इन अ क्लासरूम। तो मतलब फॉर्मेटिव असेसमेंट आप कैसे कैसे कर सकते हो, प्रोसीजर यहाँ पर बता दी गई है कि बच्चों का आप असेसमेंट कर रहे हो, मतलब बच्चे जो भी कार्य कर रहे हैं आप उनका आकलन कर रहे हो, उनका रिव्यू देख रहे हो, उनको रिव्यू चेक कर रहे हो, साथ ही आप क्लास में उन बच्चों के बिहेवियर को क्या कर रहे हो, ऑब्जर्व कर रहे हो। तो ये फॉर्मेटिव असेसमेंट के हमारे अलग अलग तरीके, अलग अलग मेथड हो सकती है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, option number B. Next question पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what are the summative assessment used to determine. Summative assessment का यूज कहाँ पर किया जाता है, किस चीज़ को डिटरमाइन जांचने के लिए किया जाता है। Instruction method and student feedback, if student have mastered specific competition sorry competencies and to identify instructional area that need additional attention, valid instruction, या ऑप्शन डी हमें बोल रहा है ongoing assignment, reviews and observation. हमसे क्या पूछा गया है कि समेटिव असेसमेंट क्यों क्यों यूज़ किया जाता है, क्या डिटरमाइन करने के लिए किया जाता है। तो सही आंसर क्या है यहाँ पर, option number B, if student have mastered specific competencies and to identify instruction areas that need additional attention. ठीक है, मतलब कि हमने क्या पढ़ा था समेटिव असेसमेंट में, हम समेटिव असेसमेंट योगात्मक आकलन क्यों करते हैं, ताकि हमें बच्चों का एक फाइनल रिजल्ट, एक फाइनल ग्रेड निकल कर यहाँ पर बच्चों की पता चल जाए कि बच्चों ने कितना स्कोर किया है, पूरे जो सिक्स मंथ का उनका सेमेस्टर हुआ था, पूरा जो उन्होंने एक सेशन निकाला है उसमें उन्होंने क्या क्या स्टडी की है। तो if student have mastered specific competencies and to identify instruction areas that are need additional attention, मतलब किस एरिया में उन्हें एडिशनल अटेंशन मतलब आवश्यकता चाहिए, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, समेटिव असेसमेंट का यूज़ करते हैं। फीडबैक तो हमें फॉर्मेटिव असेसमेंट मिलता है, समेटिव में तो फीडबैक मिलता ही नहीं है। वैलिड इंस्ट्रक्शन देना, ये चीज़ भी कोई सही नहीं लग रही है। ऑनगोइंग असाइनमेंट, रिव्यूज़ और ऑब्जर्वेशन, ये तो सारे फॉर्मेटिव असेसमेंट में होते हैं। समेटिव में तो डायरेक्टली आपका रिजल्ट निकल कर आता है। ठीक है, जैसे कि अभी हम लोग जो एग्जाम देंगे, हम टेट की एग्जाम देंगे, उसमें क्या हमें फीडबैक मिलेगा क्या? नहीं, डायरेक्टली हमारा रिजल्ट निकल कर आएगा। तो ये चीज़ यहाँ पर पर्टिकुलर यहाँ पर ऑप्शन बी के अंदर शो की गई है कि आपको डायरेक्टली यहाँ पर रिजल्ट मिलता है, आपका एक फाइनल आप पता चल जाता है कि आपका किस सब्जेक्ट के अंदर मास्टरी है। जैसे कि आपको किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में 30 में से 29 मार्क्स आए हैं, ठीक है, और किसी अदर सब्जेक्ट में आपको 30 में से 15 ही आ रहे हैं, तो आपको पता चल गया कि आपका इंग्लिश काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, आपका सीडीपी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, आपका हिंदी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इस तरीके से आपका एक मास्टरी किस सब्जेक्ट में है वो चीज़ यहाँ पर निकल कर आती है। तो ऑप्शन बी समेटिव असेसमेंट के रूप में यहाँ पर सही होगा। देखो एक थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है, उसको अभी अपन करने का ट्राई करते हैं। पूरा अपन पहले अच्छे से समझेंगे कि क्वेश्चन हमें बोल क्या रहा है। तो पहले आप क्वेश्चन की लाइन को समझिए। From the evaluation procedures given below, मतलब कि कुछ इवेल्युएशन की हमको प्रोसीजर दी हुई रहेगी। इस तरीके से आपको कुछ इतनी सारे पॉइंट्स दिए हुए हैं। अब आपको क्या करना है, from the evaluation procedures given below identify those which will be called formative evaluation. मतलब कि आपको यहाँ पर क्या करना है कि फॉर्मेटिव एवेल्यूएशन क्या होता है, ये जो पॉइंट दिए हुए हैं कुछ 5 से 6 पॉइंट होंगे, इसमें से हमें फॉर्मेटिव एवेल्यूएशन कौन-कौन सी चीज़ें होती है वो सर्च करना है। Indicate your answer by choosing from the code. नीचे कुछ A B C D D E F करके कुछ कोड दिए हुए हैं, तो उसमें से आपको अपना आंसर क्या करना है, सिलेक्ट करना है। तो देखो यहाँ पर कुछ एफ तक कोड दिए हुए हैं और नीचे ए बी सी डी इस तरीके से करके दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट के बारे में यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें सही है। तो स्टेप 1 से पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, मैं भी आपके साथ ही पढ़ रही हूँ, तो देखते जाना है और अपना पॉइंट मार्क करते जाना है कि आपको कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पर सही लग रही है। A teacher awards grades to student after having transacted the course work, ये पहला पॉइंट हो गया, ठीक है। इसको एक्सप्लेन अपन बाद में करेंगे, पहले अपने अकॉर्डिंग आप मार्क करते जाना कि आपको कौन सी चीज़ यहाँ पर सही लग रही है। सेकेंड है during interaction with the students in the classrooms the teacher provides corrective feedback, ठीक है, ये बी हो गया। सी देखते हैं the teacher gives marks to student on a unit test. D देखते हैं the teacher clarify the doubts of the student in the class itself. अगला है the overall performance of a student is reported to parents at a every 3 month interval. अगला दिया हुआ है the learners motivation is raised by the teacher through a question answer session. इसमें से 3 से 4 कोई भी स्टेटमेंट आपको सही लग रहे हो उसको आप कॉपी में लिख लो, फिर अपन इसको क्या करते हैं मार्क करते हैं कि कौन सा आंसर यहाँ पर सही होगा। देखो आपको कौन सी चीज़ यहाँ पर सही लग रही है, तो आपने I think सोच लिया होगा। अगर आपको टाइम लग रहा है तो आप कुछ नहीं, वीडियो को रोक कर भी इसका आंसर सोच सकते हैं, क्योंकि काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और फॉर्मेटिव असेसमेंट के बारे में सारे डाउट हमारे यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। तो एक एक को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। A teacher awards grades to student after having transacted the course work, मतलब क्या चीज़ बोली गई है कि फाइनल मतलब लास्ट में यहाँ पर बच्चों को ग्रेड दिए जाते हैं। तो ग्रेड कब दिए जाते हैं, समेटिव असेसमेंट के अंदर दिए जाते हैं, वहाँ पर ही तो A plus A B plus B grade मिलती है। तो ये तो समेटिव असेसमेंट के बारे में हो गया, मतलब कि पहला चीज़ तो गलत है।
दूसरे पर मूव करते हैं। During interaction with students in the classrooms the teacher provide corrective feedback. क्या फॉर्मेटिव असेसमेंट में हमको फीडबैक मिलता है? मिलता है, तो दूसरा हमारा सही हो गया, मतलब बी अभी तक सही हो गया है। तीसरा पढ़ते हैं, the teacher gives marks to student on a unit test. हर एक यूनिट टेस्ट के बाद बच्चों को मार्क्स मिल जाते हैं, क्योंकि हमने देखा था कि छोटे छोटे टेस्ट होते हैं, वो चाहे यूनिट टेस्ट हो चाहे प्रोजेक्ट वर्क हो, तो मिल जाते हैं। तो सी भी यहाँ पर सही हो रहा है। वापस से अगला मूव करते हैं। The teacher clarify the doubts of a student in the class itself. बच्चे, टीचर जो है बच्चों का क्लास में हाथों हाथ डाउट दूर कर देती है, तो ये भी सही है। साथ में बच्चों को फीडबैक मिल रहा है, मतलब उनके कोई भी डाउट होंगे तो वो साथ के साथ दूर कर दिए जाएंगे। ये तो फॉर्मेटिव असेसमेंट की एक क्वालिटी होती है। तो बी सी डी तीनों सही हो गए। आगे बढ़ते हैं। The overall performance of a student is reported to parents at every three month of interval. Formative assessment में हमने देखा था क्या कि पेरेंट्स मीटिंग वगैरह में कुछ इस तरीके से उनका रिपोर्ट कार्ड दिखाया जाता है, तो ये नहीं है। अगला है the learners motivation is raised by the teacher through a question answer session. सही है, बच्चों का जो मोटिवेशन इंप्रूव होता है क्वेश्चन आंसर सेशन के थ्रू। तो कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पर सही हो गई? एक तो हमारा सही हो गया बी, एक सही हो गया सी, एक सही हो गया डी और एक सही हो गया एफ। ये सारी क्वालिटीज़ होती है हमारी फॉर्मेटिव असेसमेंट की, ठीक है। और ऑप्शन में हमको दिया हुआ था A B C, B C D, A C और बी डी, बी डी और एफ। क्योंकि हमको सी भी सही लग रहा है तो यहाँ पर सी भी सही होगा, क्योंकि यूनिट टेस्ट हम लोग देते हैं बच्चों को, फॉर्मेटिव असेसमेंट में यूनिट टेस्ट के माध्यम से भी बच्चों को पढ़ाया जाता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बी, सी, डी और एफ, ये चारों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। What is evaluation? Evaluation क्या होता है जल्दी से बताओ। कंपोनेंट ऑफ मेजरमेंट, एक मेजरमेंट करने का कंपोनेंट होता है। एन एक्सटेंशन ऑफ मेजरमेंट और टर्म इंटरचेंजेबल, इंटरचेंजेबल मतलब आप जिसको चेंज कर सकते हो विथ मेजरमेंट के साथ एक्सचेंज कर सकते हो। Completely different from the measurement. अभी हमने पढ़ा है, हमने ये वाला वेन डायग्राम पढ़ा था, सबसे छोटा मेजरमेंट होता है, उससे बड़ा असेसमेंट होता है और उससे बड़ा क्या होता है, इवेल्युएशन होता है। तो इवेल्युएशन क्या है? कंपोनेंट ऑफ मेजरमेंट है या फिर एक्सटेंशन ऑफ मेजरमेंट है? तो मेजरमेंट का एक एक्सटेंशन है, जब मेजरमेंट को आप थोड़ा एक्सटेंड करते हो, क्योंकि मेजरमेंट में आप तो क्वांटिटी नंबर मेजर करते हो, क्वांटिटी के साथ साथ जब क्वालिटी गुणों को भी मेजर कर लोगे तो वो हमारा एक इवेल्युएशन बन जाएगा। इवेल्युएशन में क्या बन जाएगी, बच्चों की रैंक बन जाएगी। तो राइट आंसर क्या होगा, एन एक्सटेंशन ऑफ मेजरमेंट। सही आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी। चलिए, तो आज कुछ क्वेश्चन हमने कंप्लीट किए। इसके बाद इसके अंदर तीन से चार टॉपिक और रह जाते हैं कि आपने देखा है ना, assessment of learning, assessment as learning, assessment in learning, ये चीज़ें क्या होती है, तो उसको हम नेक्स्ट सेशन जो होगा और इसके रिमेनिंग जो क्वेश्चन रह गए उसको हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। कल अगेन सेवन पी एम आपका ये सेशन इसी पर बेस्ड होगा, तो आप सेवन पी एम पर कल इस सेशन को वापस से विजिट करें, ठीक है। और ये जो भी जितना भी पढ़ा है आप इसको एक बार रिवाइज कर लें, क्योंकि इसके आगे की चीज़ें हम कल के नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। और सेशन कैसा लगा कमेंट करके आपको बताना ही है, और साथ ही इसे आपको अपने फ्रेंड सर्कल वगैरह में भी शेयर करना है, जो भी इस टेट एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे वो सी टेट हो, कोई भी टेट एग्जाम हो, ये टॉपिक आता ही है। क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो सिलेबस है उसके अंदर एक मेन टॉपिक आता है एक्विजिशन वाला, ठीक है, लैंग्वेज को एक्वायर करना जो कि आपका फर्स्ट चैप्टर है। फिर हमारा मेन आता है एल एस आर डब्ल्यू, और तीसरा जो टॉपिक आता है आपका वो आता है इवेल्युएशन। इन तीनों टॉपिक से हमेशा ही क्वेश्चन बनते हैं और आप मानकर चले इवेल्युएशन आपका तीन क्वेश्चन लेकर जाता है, तीस में से तीन क्वेश्चन अकेले आपके इवेल्युएशन से आते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा। तो आप इसको बहुत अच्छे से स्टडी कर लें, आप चाहे तो नोट्स बना लें इसके, ताकि एग्जाम टाइम में आपको वीडियो देखने की नीड नहीं हो, आप डायरेक्टली यहाँ पर चीज़ों को रिवाइज कर सकते हो अपने नोट्स के through. Okay, thank you for watching.